एक देश एक चुनाफ पर बीते साल से सरगर्मी अगले हफते से और तेज होने वाली है। लौ कमिशन इस मुद्धे पर अगले सब्ता अपनी रिपोर्ट केद्र सरकार को भीच सकता है। इससे भी बड़ी खबर ये है कि हो सकता है साल दोहजार उनतिस में जब चुनाफ हो तो वो एक देश एक चुनाफ वाले कॉंसेप्ट पर हो। असल में इस रिपोर्ट में लौ कमिशन सम्विधान में संशोधन कराने और साल दोहजार उनतिस के मध्य तक देश भर में लोकसभा, राजविधान सभा और स्थान्य निकाई चुनाफ कराने की भी सिफारिश कर सकता है। नियूस अजनसे की खबर के मताबक नए मुर्टी रितुराज वस्ती की अध्यक्षता में काम कर रहा आयोग एक साथ चुनाफ को लेकर एक नए अध्याई को सम्विधान में जोड़ने के लिए संशोधन की सिफारिश करेगा। इसके अलावा पैनल अगले पांच सालों में तीन स्टेप में विधान सभाओं की शर्तों को समकारिन करने की भी सिफारिश करेगा। अब इस तरह देखा जाया तो लौ कमिशन जो प्लान देने जा रहा है उसके मताबक यूजन है कि इसके बाद पहला एक देश एक चुनाफ मैं जून दोहुजार उनतीस में हो सकता है। सूत्रों के मताबक लौ कमिशन जिस नए अध्याय को जोड़नी की सिफारिश करने वाला है उसमें ये शामिल होगा कि सरकार की सर्ता, सरकार गिरने ये मध्यवी चुनाफ की स्थिती आने पर मिली जूली आंतरिम सरकार का गठन किया जा सके। ताकि शाषन चलाने के लिए एक सामिधाने क्यवस्था कायम रहे। इसके साथ ये एक साथ चुनावों के सिर्ता और लोकसभाय राज विधान सबाओ, स्थाने निकायों यानि पंचायत और नगरपालिकाओं के लिए एक मद्धाता सुची से सम्मंधित मुद्दे भी सुलचाये जाएंगे। लोकमिशन अपने रिपोर्ट में देश भर में त्री स्थरे चुनाव यानि लोकसभा, विधान सबाओं और स्थाने निकायों वह पंचायत के चुनाव एक साथ करायने की सिफारिश भी करेगा। विधिया आयोग जो सिफारिश अपने रिपोर्ट में करने जा रहा है उसमें ये कहा गया है कि अगर कोई सरकार और विश्रास प्रस्ताव पास होने की कारण गिर जाती है या आम चुनाव के सदन त्रिशंकु जनादेश आता है तो ऐसे स्थिति में विभिन राजनेतिक मिली जुली साजह सरकार के गठन पर विचार करें साजह सरकार का फॉर्मुला काम नहीं करें तभी सदन के बचे कारेकाल के लिए नए सिरे सचुनाफ कराये जाएं सूत्रों ने ये भी कहा है कि आयोग सिफारिश करेगा कि पहले चरण में राज्य विधान सभाओं से जाती है या त्रिशंकु सदन होता है तो आयोग विभिन राजनीती दलों के प्रतिनिधियों के साथ यूनिटी गौवर्मेंट के गठन की सिफारिश करेगा अगर इस यूनिटी गौवर्मेंट यानि की एकतसरकार का फॉर्मुला भी काम नहीं करता तो कानून पैनल सदन के शेश कारेकाल के लिए नए सिरे से चिनाफ कराने की शिफारिश करेगा गौड तलब है कि विधी आयोग के अलावा पूर्वरास्टपती रामनात कोविंत के अध्यक्षता में एक उच स्थरे समीती भी इसे लेकर काम कर रही है जैसे सम्विधान और मौजूदा कानून द्हांचे में बैदलाव करके लोकसभा और विधान सभाव नगर पालिक और पंचातों के लिए एक साथ चुनाफ कराये जा सकते हैं इसके अपनी रिपोर्ट में लौ पैनल की सिफारिश को शामल करने की संभावना है बता दें कि इस साल के अंग तक जुम्मु कुश्मीर कкіर्यों महाराजट ठार्याना उचार्खन विधानसभा में चुनाब होने हैं बिहार और दिल्ली में अगले साल विधानसभा चुनाब होने हैं असम बंगाल तमिलाडू कुंडू-चेरी और केरलMay 2026 में और उत्तरबडेश उत्रखन पंचाब और मनेपूर में 2027 में लंगाना में विधान सभा चिनाफ होने हैं लौ कमिशन अपरी रिपोर्ट में जिस सांजय सरकार की कल्पना को सामने रखने वाला है इसका असल मतलब क्या है वास्तविक्ता में वो कैसी होगी और क्या विश्वास भर की राजनीती में इसका कहीं अस्तित्व है यह तीनों ही बचता तो ऐसी गड़बंदन वाली और मिली हुई सरकार को यूनिटी कोवर्मेंट या एकता सरकार कहा जाता है हाला कि यह भी लिखा है कि आपातकारीन वाली स्तिती मसलन को यूध्य या रास्ट आपड़ा की स्तिती में भी इसके अस्तित्व में आने की संभावना